AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि 69,000 शिक्षक भर्ती मामला, खुशखबरी अब कोर्ट से, 2234 अभ्यर्थियों के पाले में गेंद। 69,000 प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आरक्षण मुद्दे पर अभी तक कोई बात नहीं। चलिए फिलहाल क्या है मामला 69,000 भर्ती का, इसको देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, दोस्तों को भी शेयर करें जिससे सभी को जानकारी मिल सके कि क्या आखिर में 69,000 भर्ती का मामला है। देखिए, आज की जो लेटेस्ट अपडेट है, कल की ही सुनवाई में जो आदेश हुआ है, 2234 अभ्यर्थियों का एक अंक बढ़ाकर 2 माह में तैयार करें योग्यता सूची, ये हाई कोर्ट का आदेश है। 69,000 शिक्षक भर्ती मामला, प्रयागराज की न्यूज है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में 2234 अभ्यर्थियों का एक अंक बढ़ाकर 2 महीने में नई योग्यता सूची तैयार करने का आदेश दिया है। अदालत ने कहा, समय सीमा के अंदर यह काम पूरा न हो तो याचीगण न्यायालय के समक्ष आने के लिए स्वतंत्र होंगे। जस्टिस रोहित रंजन अग्रवाल ने उपेंद्र दयाल सहित अन्य की याचिका को निस्तारित करते हुए यह आदेश दिया है। ठीक है, आगे भी न्यूज क्या है उसको देख लेते हैं कि 69,000 शिक्षक भर्ती मामला, 2234 अभ्यर्थियों का एक अंक बढ़ाकर 2 महीने में बनाए मेरिट लिस्ट, यह है हाई कोर्ट का आदेश। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में 2234 अभ्यर्थियों का एक अंक बढ़ाकर 2 महीने में नई मेरिट लिस्ट तैयार करने का आदेश दिया है। कोर्ट ने कहा है कि प्रतिवादियों की ओर से समय सीमा के अंदर यह काम पूरा नहीं किया जाता तो याचीगण न्यायालय में न्यायालय के समक्ष आने के लिए स्वतंत्र होंगे। यह आदेश न्यायमूर्ति रोहित रंजन अग्रवाल ने उपेंद्र कुमार दयाल सहित अन्य की याचिका को निस्तारित करते हुए दिया है। सुनवाई के दौरान उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग के सचिव प्रताप सिंह बघेल और परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी कोर्ट के समक्ष उपस्थित हुए। दोनों की ओर से हलफनामा दाखिल किया गया। कोर्ट ने इसे रिकॉर्ड पर लेते हुए कहा कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव की ओर से याचियों अब्लिक अभ्यर्थियों का एक अंक बढ़ाने के लिए 15 दिन का समय देने की मांग की गई।
मीन्स जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी है उनकी तरफ से पंद्रह दिन का मौका मिला है और जबकि इस भर्ती के निस्तारण के लिए दो महीने का समय कि नई मेरिट लिस्ट जारी की जाए, उसके लिए दो महीने का समय दिया गया है। अगर दो महीने में यह कार्य नहीं पूरा होता है तो जितने भी याचीगण हैं वो स्वतंत्र हैं पुनः कोर्ट में जाने के लिए। सोचिए, ये दशा हो गई है अपने उत्तर प्रदेश की। ये भर्ती 2019 की है, 18 में इसका जो है टेट हुआ था, टेट एग्जाम, और सही रूप से इस सरकार की ये वैकेंसी है ही नहीं है। ये शिक्षा मित्रों के जो पद एक लाख छत्तीस सैंतीस अड़तीस हजार या कितना थे समथिंग, उसी को दो खंडों में करके बांटा गया पद है। एक अड़सठ हजार पाँच सौ, दूसरा उनहत्तर हजार नाम दे दिया गया। इस गवर्नमेंट के पाँच साल यूपी सरकार व्यतीत करके निकल गई और इस पाँच साल में भी समय कितना गया उसको भी आप देख रहे हैं। लेकिन अभी तक कोई भी वैकेंसी नहीं है। जब इनकी पुरानी वैकेंसियों की ये हाल है। अरे टेट 2011 का भी मामला कहीं न कहीं लटका है, तो कहीं उनहत्तर अड़सठ हजार पाँच सौ का, तो कहीं उनहत्तर हजार का। अरे क्या भाई, वहीं बिहार में देखिए तो बिहार में जो है शिक्षक भर्ती वन फाइनल हो गई, शिक्षक भर्ती टू एकदम रनिंग पोजीशन पे है, बहुत जल्दी फाइनल करके उनको भी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। अरे कुछ तो अपने इस गवर्नमेंट को जो है दूसरे राज्य की गवर्नमेंट से नकल तो करनी चाहिए। अगर बेरोजगार ही लोग रहेंगे तो फायदा क्या है पढ़ने का। आखिर में बीएड बंद कर दो भाई, डीएलएड बीटीसी बंद कर दो ना। जब शिक्षक ही नहीं बनाना, पद नहीं है तो किस लिए चल रहे हैं। चलिए फिलहाल एक न्यूज इसमें और है, उसको भी देख लेते हैं कि उनहत्तर हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आरक्षण मुद्दे पर अभी तक कोई बात नहीं। आखिर में आरक्षण मुद्दा भी इसमें बहुत तगड़ा गहमी गहमा में है, इस पर भी अभ्यर्थी जो है ये देखिए, अभ्यर्थियों ने ओम प्रकाश राजभर का घेरा घर कहा न्याय दिलाई। ये कल की न्यूज़ है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ मीन छः हजार आठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति का मामला। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर पिछले कई दिनों से आंदोलनरत अभ्यर्थियों ने सोमवार को सुबह सपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर के आवास का घेराव कर न्याय दिलाने की मांग की। वहीं आज़ाद समाज पार्टी कांशीराम के अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद भी इको गार्डन पहुंचकर आंदोलन को समर्थन देने की घोषणा की। ओम प्रकाश राजभर जी का क्या कहना है? बोले कि हम मंत्री नहीं हैं, पर एनडीए में हैं तो बात करेंगे। अभ्यर्थियों ने जब सुबह सपा अध्यक्ष से नियुक्त पद दिलाने की मांग की तो राजभर जी ने सफाई दी कि अभी तो हम मंत्री नहीं हैं, पर एनडीए में शामिल होने के नाते सरकार से इस मुद्दे पर जरूर बात करेंगे। उन्होंने अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया कि विधानसभा में सबसे अधिक मैंने ही यह मुद्दा उठाया था। जबकि सपा समेत कांग्रेस और बसपा को लोग समर्थन करना तो दूर चुप्पी साधे रहते हैं। उन्होंने अभ्यर्थियों को समझाया कि धरना देने से समस्या का समाधान नहीं होगा। हम इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री जी से मिलकर आपकी बात रखेंगे और समस्या का समाधान भी होगा। वहीं आज की डेट में जो कल की न्यूज़ है उसके अनुसार उनतीस को विधानसभा घेराव करेंगे ये आरक्षण मुद्दे के अभ्यर्थी। सोचिए, एक माने दूसरे की अगर भी दूसरी सरकार होती उसकी वैकेंसी पर अंगुली उठाना कितना आसान है, अपनी वैकेंसियों पर क्यों अंगुलियां उठ रही हैं? ये तो सीधे अंगुलियों को ही मोड़ दिया गया है। अड़सठ हजार पाँच सौ उसका मामला जानते ही हैं।
कि कैसे उस समय रिटन एग्जाम हुआ था। उनहत्तर हजार में डीजे वाला टॉप करता है, तो सही बात है। ये है अपने उत्तर प्रदेश की व्यवस्था कि कहीं आरक्षण मुद्दा लेकर विवाद मचा हुआ है। अब जो कुछ मिलेगा वो कोर्ट से ही मिलेगा। ये कोर्ट से ही है मामला। 2234 अभ्यर्थियों को एक अंक बढ़ाकर दो महीने में जो मेरिट लिस्ट बनाने की बात कही गई है, काश इनका भला हो जाए, इनको अग्रिम शुभकामनाएं सफल हों। और अगर इसमें लेट लतीफ़ी ये करते हैं तो इन्हें हाई कोर्ट ने पुनः मौका दिया है। तो ये सारी बातें हैं। हालांकि अभी तक तो कोई नई वैकेंसी आने की कोई न्यूज़ नहीं मिल रही है और न आएगी। केवल कैबिनेट मीटिंग होती है, उसमें नया शिक्षा सेवा चयन आयोग रोज गठन हो जाता है। कागजों में चल रहा है, अखबारों में चल रहा है, अखबारों में टीआरपी चल रही है, बस इतना ही जान लीजिए। जो कुछ है बिहार में देखिए, बिहार में टीआरपी कैसे बटोरी जा रही है वास्तव में, हकीकत में। वहाँ तो वैकेंसी निकली, परीक्षा हुई, रिजल्ट आया, ज्वाइनिंग भी दे दिए, नई वैकेंसी निकाल दिए। सोचिए उनके यहाँ इतने पद खाली हैं, हमारे यहाँ तो शिक्षक और छात्र अनुपात बराबर रहता है हमेशा। दस साल में न कोई रिटायर हुआ न किसी की डेथ हुई, एकदम जनसंख्या कंट्रोल है। फिलहाल ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन दुख होता है क्योंकि मैं भी इस बात को लेकर सोचता हूँ कि आखिर में बीएड करने का या बीटीसी डीएलएड करने का क्या मतलब जब वैकेंसी ही ना आए। आदमी अपना राज्य छोड़कर दूसरे राज्य में जाना पसंद नहीं करता है, लेकिन मजबूरी में तो कहते हैं ना। तो ठीक है भाई, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को भी शेयर करें और इन 2234 अभ्यर्थियों को अग्रिम शुभकामनाएं। सफल हों, कोई तो सफल हो इस गवर्नमेंट में। Okay, thank you.